Hello to everyone. Last lecture में हम लोगों ने देखा था कि भारत का विस्तार नाम के चैप्टर से कितने क्या क्वेश्चन बन सकते थे, तो उसी ऑर्डर में हम लोग आज का लेक्चर स्टार्ट करेंगे। तो हम लोग ने लास्ट भारत की जनसंख्या से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देखे थे, जैसे 2011 के अकॉर्डिंग कितनी जनसंख्या थी और 2021 के अकॉर्डिंग क्या जनसंख्या थी, और 2021 का कोई ऑफिशियली हम लोगों का सेंसस नहीं था। ये सेंसस किसका था? वर्ल्ड बैंक और यूएस सेंसस का। आज से स्टार्ट करेंगे हम लोग अक्षांशीय विस्तार का प्रभाव क्या पड़ता है, यानी इम्पैक्ट ऑफ लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन। कल बताया था मैंने कि यहाँ पर अक्षांश जो होता है वो इस तरीके से लाइन ड्रॉ होती है, मतलब अगर ये आपकी पूरी अर्थ है तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन होंगी, जो जो पड़ी हुई लाइन होती है उसको बोलते हैं अक्षांश। जबकि ये खड़ी जो लाइन होती है यानी वर्टिकल लाइन, ये क्या होती है? ये होती है देशांतरीय रेखाएं। इसको अच्छे से डिटेल में हम लोग बाद में पढ़ेंगे, अभी जितना फिलहाल हम लोग को समझना था वो हम लोग कल की video में समझ चुके थे। तो पहला फैक्ट है कि भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो लगभग 30 डिग्री होने की वजह से, ये हम लोग ने कल देखा था, यहाँ पर ये रहा कि इसको इसको माइनस करने पर 30 डिग्री आता है फ़र्क, और इसको भी लगभग 30 डिग्री आता है ना, ये हम लोग ने कहीं देखा था, ये लिखा हुआ है। तो वही यहाँ पर चीज़ लिखी हुई है। अब इसका मतलब प्रभाव क्या पड़ता है, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है, देखो जो अक्षांशीय विस्तार है लगभग 30 डिग्री है। 30 डिग्री का मतलब क्या हो जाता है, बहुत बड़ा एरिया है अपने इंडिया का। तो उसकी वजह से क्या होता है, भारत में जलवायु, मृदा और जो वनस्पतियों की विविधता होती है वो पाई जाती है। विविधता का मतलब हो गया डाइवर्सिटी। क्या हो गया? डाइवर्सिटी या डाइवर्जन कह सकते हो। मतलब कहने का है कि ये मान लो एक कंट्री है, उस कंट्री में यहाँ पर अलग मानसून चल रहा है, यहाँ पर अलग मानसून चल रहा है, यहाँ पर अलग मानसून, यहाँ पर मानसून अलग है, यहाँ पर सॉइल अलग है, ठीक, यहाँ पर इन्वायरमेंट अलग है, सेम यहाँ पर भी अलग है, सेम यहाँ पर भी अलग है, और इसी तरीके से यहाँ पर भी अलग है। तो क्या होता है, यहाँ पर बहुत सारी विविधता पाई जाती है। मतलब यहाँ पर जो प्लांट्स पाए जाएंगे या एनिमल्स पाए जाएंगे वो यहाँ पर नहीं होंगे, यहाँ पर होंगे तो वो यहाँ पर नहीं होंगे, और यहाँ पर इन तीनों के कंपेयर में अलग होंगे। कहने का मतलब है कि यहाँ पर जैसे मान लो एक्स चीज़ पाई जा रही है, यहाँ पर वाई और यहाँ पर जेड, यहाँ पर अल्फ़ा, ठीक, इसको बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी। जैसे अपने इंडिया में, अपने इंडिया में क्या है, इतना बड़ा एरिया होने की वजह से, इतना बड़ा एरिया होने की वजह से ऊपर देखो हिमालय होता है। अब हिमालय में अलग, अच्छा एनिमल्स और प्लांट्स को हम लोग इन्वायरमेंटल स्टडीज़ में फ्लोरा और फौना बोलते हैं, ठीक, इसको आपने कहीं देखा होगा। तो यहाँ पर फ्लोरा फौना एकदम अलग होंगे, नॉर्थ ईस्ट में जो होगा वो भी बिल्कुल अलग होगा, साउथ इंडिया में बिल्कुल अलग होगा, यहाँ पर थार पड़ता है वहाँ पर एनिमल्स और प्लांट्स बिल्कुल अलग होंगे, जबकि जो प्लेन एरिया पड़ता है बिल्कुल अलग फ्लोरा फौना होंगे, ठीक। तो इसको बोलते हैं विविधता, क्योंकि भारत बहुत बड़ा है, कितना बड़ा है यहाँ पर देखो साफ साफ लिखा हुआ है, लगभग थर्टी डिग्री का यहाँ पर एक्सपेंशन पाया जाता है भारत में।
और लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन भी थर्टी डिग्री है। इस वजह से जलवायु, मृदा और वनस्पति अलग अलग तरीके की पाई जाती हैं। अब मेनली इसको हम लोग ने तीन भागों में बांटा है। किस बेस पर? कर्क रेखा के बेस पर। कर्क रेखा मतलब जिसको बोलते हैं हम लोग tropic of Cancer, tropic of Cancer, जो अर्थ की twenty three and half degree को क्रिएट करती है। मतलब ये जो लाइन है twenty three and half degree पर क्रिएट होती है। ये ये हम लोग बाद में देखेंगे, जब हम लोग world geography का थोड़ा पोर्शन स्टार्ट करेंगे तब इसको पढ़ेंगे कि ये जीरो डिग्री होता है इक्वेटर और यहाँ पर होता है twenty three and half degree, ठीक। ये होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। फिर इसी के साउथ में क्या होता है, इसी डिग्री पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन होता है, ठीक। इंग्लिश हाँ, हिंदी में इसको बोलते हैं मकर रेखा। ये हम लोग सब बाद में देखेंगे। फिलहाल तो कर्क रेखा भारत के दो प्रमुख भागों में, एक मिनट यहाँ पर, कर्क रेखा भारत को हाँ दो प्रमुख भागों में बांटती है। पहला भारत का उत्तरी भाग और दूसरा भारत का दक्षिणी भाग। अब अगर इसको मैप में देखें तो हम लोग कुछ इस तरीके से बना सकते हैं। ये मान लो लगभग इंडिया है। अब कर्क रेखा जो है यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो यहाँ से ऐसे जाती है twenty three and half degree यानी साढ़े तेईस डिग्री पर जाती है। ये क्या है? Tropic of cancer. अब देखो ध्यान से, इंडिया ऑटोमेटिक दो भागों में बढ़ गया, एक ये पोर्शन और एक ये पोर्शन, ठीक। अब ये पोर्शन देखो ध्यान से, यहाँ पर, यहाँ पर हिमालय का पोर्शन हो जाता है, यहाँ पर अगर देखा जाए यहाँ पर हिमालय का पोर्शन हो जाता है, ठीक, जिसके वजह से यहाँ पर जो साइबेरियन, जो साइबेरियन इलाका पड़ता है, साइबेरिया जिसको बोलते हैं, होता है जो रशिया का जो ईस्टर्न पार्ट होता है, जो मेनली एशिया में पड़ता है, उसको बोलते हैं साइबेरिया। तो वहाँ से बहुत ठंडी ठंडी हवा आती है, बट हिमालय की वजह से यहाँ पर रुक जाती है, ठीक, जिसकी वजह से यहाँ पर एक्चुअल सर्दी नहीं हो पाती है। फिलहाल दो भागों में बढ़ गया। देखो अब यहाँ क्या क्या है, लिखा है भारत का उत्तरी भाग, तो ये हो जाएगा भारत का उत्तरी भाग, ये हो गया तुम्हारा ए नंबर, ये हो गया भारत का दक्षिणी भाग, ये लिखा हुआ है भारत का उत्तरी भाग और भारत का दक्षिणी भाग। अब देखो यहाँ पर क्योंकि थोड़ी थोड़ी सर्द होती है तो इसलिए इसको बोलते हैं शीत। अब क्योंकि थोड़ी सर्दी होती है तो इसलिए इसको उष्ण बोलते हैं। उष्ण का मतलब ही होता है ट्रॉपिकल, मतलब हम लोग अगर पूरा मीनिंग निकालें तो इसका मतलब होता है गर्माहट, यानी गर्म वाला इलाका, कैसा? शीत के साथ, यानी ठंडी भी होती है गर्मी भी होती है, इसलिए इसको मिला के बोलते हैं शीतोष्ण। अब ये कटिबंधी क्या होता है ये सब हम लोग बाद में पढ़ेंगे, कटिबंधी क्षेत्र। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या होगा, इसको बोलेंगे उष्ण कटिबंधी। यहाँ पर हम लोगों ने शीत नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पर सर्दी इतनी नहीं होती है। आप लोगों को पता भी होगा साउथ इंडिया में इतनी सर्दी नहीं होती, वहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर रहता है। और जो कोस्टल एरिया होंगे वहाँ पर क्या होता है, ह्यूमिडिटी बहुत होती है, क्योंकि पास में ही यहाँ पर सी पड़ जाता है, यानी पास में ही यहाँ पर सागर या समुद्र पड़ जाते हैं, इसलिए वहाँ पर नमी बहुत होती है, यानी ह्यूमिडिटी भी बहुत होती है। ये सब टॉपिक हम लोग जब मानसून पढ़ेंगे तब कवर करेंगे। फिलहाल इतना हम लोग को क्लियर हो गया कि ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है इसके वजह से भारत को दो भागों में बांटा जा रहा है, एक येला पोर्शन है और दूसरा येला पोर्शन है। ऊपर है यानी नॉर्थ में है तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, नॉर्दर्न एरिया हो जाएगा, ठीक, भारत का उत्तरी भाग, और ये हो जाएगा सदर्न रीजन यानी दक्षिणी भाग। तो ये हम लोग को क्लियर हुआ यहाँ पे। फिर यहाँ पर ये देखो वही फैक्ट है जो अभी हम लोगों ने पढ़ा था। फिर भी भारत में उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु पाई जाती है। अब ये जलवायु वाला पोर्शन है, ये हम लोग बस अभी याद कर लो, जब हम लोग जलवायु यानी मानसून पढ़ेंगे तब इसको देख लेंगे। इसको बहुत ही अच्छे समझना क्योंकि ये बहुत ही कंसेप्चुअल होता है और ज़्यादातर एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फिर भी भारत में उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु पाई जाती है क्योंकि उत्तर में स्थित हिमालय पर्वत यानी ये हिमालय पर्वत क्या करता है, साइबेरिया से आने वाली ठंडी हवाओं को रोक देता है, जिसके वजह से इस पोर्शन में एक्चुअल सर्दी नहीं हो पाती जो असल में सर्दी होनी चाहिए थी। यानी देखो यूपी में अगर है, बिहार में बात करें, वहाँ पर इतनी सर्दी नहीं होती, यानी अगर यहाँ पर हिमालय ना होता तो यहाँ पर डेफिनेटली हर साल यूपी बिहार में स्नोफॉल होता यानी बर्फ़ गिरती, बट ऐसा नहीं होता है क्योंकि हिमालय है। तो वही लिखा है साइबेरिया से आने वाली ठंडी हवाओं को रोकता है। साइबेरिया को क्या होता है, साइबेरिया क्या है, ये एशियन पार्ट है ऑफ रशिया, यानी रूस का एशियाई क्षेत्र, रूस का एशियाई क्षेत्र, पूर्वी भाग भी बोल सकते हो, पूर्वी भाग मतलब ईस्टर्न पार्ट। अगला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो वनडे एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, क्वेश्चन ये है कि कर्क रेखा भारत के किन किन स्टेट से होकर जाती है, यानी भारत के कौन कौन से राज्य से होकर जाती है। अब अगर आपको इंडिया का मैप अच्छे से याद है तो बहुत जल्दी ये याद हो जाएगा। पहला हो गया गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इसको मैप से जरूर याद करना। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, ट्रिक बना लेते हैं, फिर बाद में फिर वो भी खा जाते हैं, भूल जाते हैं। तो मैप के सामने, मैप सामने रख के जब इसको याद करोगे तो बहुत जल्दी याद हो जाता है। क्या है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और लास्ट में मिजोरम। क्वेश्चन कैसे पूछता है, कहेगा फॉलोइंग में या निम्नलिखित में कौन सा ऐसे स्टेट नहीं है जिससे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा नहीं होकर जाती है, नहीं होकर जाती है। तो अगर ये सब याद होंगे तो नहीं वाला अपने आप तैयार हो जाएगा, ठीक। अभी आप स्क्रीन पे देखो, ये लाइन जा रही है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक। और देखो आराम से कौन कौन से राज्य से होकर जा रही है, कौन कौन से स्टेट से होकर जा रही है। तो ये हो गया भारत का अक्षांशीय विस्तार, ठीक, इसका प्रभाव मतलब। अब हम लोग देखेंगे देशांतरी विस्तार। फिर देख लो देशांतरी क्या होता है। देशांतरी ये मान लो ग्लोब है अपना, यानी अर्थ है अपनी, ये लाइन होती है अक्षांश लैटिट्यूड, और ये होता है देशांतर जिसको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। तो वही है। अब देशांतरी विस्तार क्या होता है, देखो इसका काम देखो मेनली इंपॉर्टेंट होता है इसका वक्त देखने में, टाइम देखने में।
क्या देखने में? टाइम देखने में। तुम्हें पता भी होगा, जैसे देखा होगा कि आ, कुछ एक्स कंट्री में इतना बज रहा है तो वाई कंट्री में टाइम आगे पीछे होता है। तो कल के लेक्चर में देखा था हम लोगों ने कि जब साइंटिफिक अप्रोच पहुंच रही थी पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में, तो पीक पर कौन था उस टाइम पे? Empire, British empire. उसी ने डिसाइड किया था कि हम ही चेक पॉइंट होंगे, यानी जीएमटी होंगे अपने इलाके, जीएमटी यानी जिसको बोलते हैं ग्रीनविच मीन टाइम। ये एक, ये एक इनकी ऑफिशियल संस्था है। यहाँ से इन्होंने देखा कि अगर ईस्ट में कोई जाएगा तो उसमें टाइम ऐड कर दोगे, और जो वेस्ट में जाएगा यानी पीछे जाएगा उसमें टाइम माइनस कर दोगे। जैसे इंडिया अपना यहाँ पर आता है, ठीक, तो इंडिया को ये काउंट करते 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 पूरा यहाँ पर इन्होंने साढ़े पाँच घंटा प्लस में कर दिया है। साढ़े पाँच घंटे प्लस का मतलब है कि इंडिया ब्रिटिश से इतना, सॉरी ब्रिटेन से इतना दूर है कि यहाँ पर टाइम कितना हो जाता है, साढ़े पाँच घंटे एक्स्ट्रा हो जाते हैं। यानी यहाँ पर अगर मान लो दिन के बारह बज रहे होंगे, ठीक, तो इंडिया में कितना हो रहा होगा, शाम के पाँच बज रहे होंगे, ये होता है। और अगर पीछे जाओगे तो टाइम पीछे हो जाता है। तो यही है देशांतर का मेन कंसेप्ट। जैसे भारत का देशांतरी विस्तार क्या है लगभग, अब इसमें भी लगभग थर्टी डिग्री है। अच्छा एक और चीज़ समझ लो, जैसे पूरी वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो कंट्री है वो होता है रशिया, ये मान लो रशिया है। अब रशिया इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि वहाँ पर एक टाइमलाइन होना बहुत ही इंपॉसिबल होती है। तो यहाँ पर ग्यारह टाइमलाइन डिसाइड की गई है। हर एक कंट्री की एक टाइमलाइन होती है, या ऐसे कह सकते हो हर एक कंट्री का, हर एक देश का एक मानक समय रेखा होता है। मतलब कि कंट्री में अगर कहीं भी एक बज रहा है तो पूरी कंट्री में भी वो एक बजे ही दिखाना पड़ेगा। अब एग्जाम्पल देते हैं, जैसे मान लो यहाँ पर one two three four five six और यहाँ पर इलेवन, इलेवन लाइन क्यों? देखो यहाँ पर रशिया में सबसे ज़्यादा मानक समय रेखा है, मानक समय रेखा है। एक मिनट, क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में? इसको बोलेंगे standard, standard time line, standard time line, ठीक। तो रशिया में ग्यारह मानक समय रेखा यानी एस टी एल यानी स्टैंडर्ड टाइम लाइन है। मतलब इस पोर्शन में अलग टाइम गिना जाएगा, यहाँ पर अलग, यहाँ पर अलग, और ऐसे करते करते हर एक पोर्शन पे टाइम अलग अलग होता है। यानी मान लो यहाँ पर कोई स्टेट है और यहाँ पर कोई स्टेट है, तो यहाँ पर जो वक्त होगा उससे कुछ घंटे आगे यहाँ पर वक्त हो रहा होगा। जैसे मान लो यहाँ पर चार बज रहे होंगे तो मान लो यहाँ पर पाँच बजेंगे, यानी टाइम आगे पीछे हो गया। ये देखो एक ही कंट्री में ऐसा हाल है। बट अपने इंडिया में क्या है, अपने इंडिया में क्या है, देखो पीछे बताया था कि यहाँ और यहाँ का दो घंटे का फ़र्क है, कितने घंटे का? दो घंटे का फ़र्क है। तो अपने गवर्नमेंट ने क्या किया है, बिल्कुल बीच से एक मानक समय रेखा खींच दी है। ध्यान से सुनना, सिर्फ और सिर्फ एक मानक समय रेखा, सिर्फ एक मानक समय रेखा। और वो कहाँ पर होके जाती है बताया था, बुक्स में इलाहाबाद लिखा हुआ है पुरानी बुक्स में, बट अब जिसका नाम क्या हो गया है, प्रयागराज। तो प्रयागराज में एक इलाका पड़ता है जिसको बोलते हैं नैनी। कौन सा इलाका है? नैनी। और ये इलाका इस देशांतर लाइन का 82 एंड हाफ डिग्री पर आता है, यानी यहाँ पर मानक समय रेखा बीत रही होती है। तो यहाँ पर भले चार बज रहा हो, यहाँ पर जैसे मान लो चार बज रहा हो, बताया था यहाँ पर घं-, दो घंटे का फ़र्क है, यानी यहाँ पर पहले टाइम होगा, सूरज पहले निकलता है, यहाँ पर बाद में सिक्स पी एम, ठीक, दो घंटे का फ़र्क। यहाँ पर भले चार बज रहा हो, यहाँ पर भले छः बज रहा हो, लेकिन अगर यहाँ पर पाँच बज रहा हो तो क्योंकि ये स्टैंडर्ड टाइम लाइन है, यानी मानक समय रेखा है पूरी इंडिया की, तो पूरे इंडिया में कितना माना जाएगा? पाँच माना जाएगा। यानी पूरे इंडिया में कितना बजेगा? पाँच बजेगा। क्लियर? ये मतलब है, क्योंकि अपने इंडिया में मानक समय रेखा सिर्फ एक है, जबकि रशिया में क्या है, रशिया में बताया था वहाँ पर ग्यारह है, यानी ग्यारह हर स्टेट के हिसाब से अलग अलग है, क्योंकि वो काफ़ी बड़ा है एरिया में। बड़ा एरिया में इंडिया भी है, बट इंडिया ने किसी तरह इसको मैनेज कर रखा है, ठीक। फिर ये कई बार मतलब मुद्दा उठता है कि मानक समय रेखा इंडिया में दो बार होनी चाहिए, कि इस पोर्शन में टाइम और इस पोर्शन टाइम में मतलब अच्छा खासा फ़र्क है, तो ये अलग का कंसेप्ट है। ओवरऑल समझ में आया होगा कि मानक समय रेखा वो होती है कि जहाँ पर या जो मानक रेखा में टाइम हो रहा होता है तो पूरी कंट्री में वही टाइम माना जाता है, पूरी कंट्री में वही टाइम माना जाता है, ये मतलब था। तो अगर ये कंसेप्ट समझ में आया तो अब देशांतर आप लोगों के लिए बिल्कुल ईजी हो जाएगा। फिर लिखा है जैसे भारत का देशांतरी विस्तार कितना, लगभग तीस है, होने की वजह से भारत के सबसे पूर्वी यानी आंध्र प्रदेश ना, अभी बताया सबसे पूर्वी जहाँ पर सबसे पहले सूरज उगता है, यानी येला पोर्शन, यानी येला पोर्शन होने की वजह से भारत के सबसे पूर्वी आंध्र प्रदेश तथा सबसे पश्चिमी भाग के बीच कितने घंटे का फर्क है, दो घंटे का फर्क आता है। इसलिए 82 एंड हाफ डिग्री यानी साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट में, ईस्ट क्या पीछे पड़ चुके हैं पीछे लेक्चर में, देशांतर को भारत के स्थानीय समय की गणना के लिए एक मानक देशांतर के रूप में चुना गया है, यानी स्टैंडर्ड टाइम लाइन के फॉर्म में लिया गया है, जो कि इलाहाबाद या प्रयागराज के नैनी नामक जगह से होकर जाता है। विश्व का मानक देशांतर क्या है, विश्व का पूरे विश्व में बताया था, पूरे विश्व में अप्रोच किसकी थी, ब्रिटिश की थी, ब्रिटिश एम्पायर की, यानी ब्रिटेन की। तो उसने ही अपने जगह G M T, G M T का क्योंकि नाम पूछता है ssc एग्जाम में, तो जी एम टी का मतलब होता है Greenwich mean time, Greenwich mean time, ठीक। यहाँ से पूरे दुनिया का, पूरे विश्व का जो टाइम है वो निर्धारित यानी वो मैनेज किया जाता है, ठीक। तो इसको जीएमटी बोलते हैं। तभी आपने कभी भी देखा होगा क्लॉक बदलते हुए मोबाइल में, जब हम लोग वक्त आगे पीछे करते हैं तो वहाँ पर देखा होगा इंडिया में लिखा रहता है प्लस जीएमटी sorry G M T plus five and thirty, मतलब साढ़े पाँच घंटा, यानी जी एम टी से साढ़े पाँच घंटे आगे। इसका यही मतलब है। क्या मतलब है कि यहाँ पर इंडिया है और ब्रिटेन है, इनके बीच में इतने देशांतर रेखाएँ हैं कि उनके बीच का टाइम का फ़र्क हो गया साढ़े पाँच घंटे। इसीलिए वहाँ पर लिखा रहता है, कभी मोबाइल में सेटिंग करना, आ, उसमें टाइम बदलना, तो वहाँ पर लिखा रहता है जी एम टी प्लस साढ़े पाँच घंटा, यानी फाइव एंड थर्टी। तो ये पर हो गया, इसीलिए लिखा है इससे साढ़े पाँच घंटे समय आ गए। फिर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे कर्क रेखा था कहाँ से जाती है, वैसे देशांतर अपने देश की कहाँ से जाती है। तो ये देशांतर जो है अपनी स्टैंडर्ड लाइन, वो निम्नलिखित किस राज्य से होकर जाती है? पहला यूपी, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ठीक, आप लोग मैप में देख रहे होंगे, देखो ये उत्तर प्रदेश, नीचे मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हम लोगों ने बहुत ही ईजी वे में लेक्चर को समझने की कोशिश की, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा भारत का विस्तार, यानी इंट्रोडक्शन टू इंडिया या इंट्रोडक्शन ऑफ इंडिया। हालांकि इसमें और भी टॉपिक हैं, अभी और भी टॉपिक हैं, लेकिन वो टॉपिक अदर टॉपिक्स में कहीं ना कहीं कवर हो जाएंगे, क्योंकि अभी स्टार्ट है तो हम लोग इतना डीप अभी नहीं जाएंगे। धीमे धीमे जब करके सारे चैप्टर्स के टर्म्स होंगे, कंडी-, अ, सारे चैप्टर के टर्म्स हो गए, कंसेप्ट हो गए, वो जब क्लियर होंगे तो धीमे धीमे करके हम लोग और ही डीप में जाते रहेंगे। इतनी डीप की पिछले लेक्चर में बताया था कि अगर ध्यान से video देख लोगे तो स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जुड़े रहिए चैनल के साथ, तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, जो भी ना समझ में आया हो तो, और अपने क्लिक्स में शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में।